हेलो दोस्तों, आज का वीडियो में हम लोग देखेंगे कि लोको का जो SA9 handle रहता है, वो SA9 handle के ऊपर देखिए ये पिक्चर में एक रिंग जैसा बना हुआ है। तो ये SA9 का ऊपर जो रिंग है, जो स्विच का जैसा है, वो क्या है एंड उसका काम क्या है। तो आज का टॉपिक यही रहेगा, SA9 का ऊपर ये चीज़ क्या है एंड उसका काम क्या है। तो आइए इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए ये जो चीज़ हमारा SA9 का ऊपर लगा है उसको हम लोग बोलते हैं Bell Ring. एंड ये जो हमारा Bell Ring है जो SA9 का ऊपर लगा है वो हमेशा नॉर ब्रेक वाला ब्रेक सिस्टम में देखने मिलेगा। नॉर ब्रेक हमारा कहाँ पे रहता है? थ्री पेज लोको में रहता है। तो three page loco nor brake system होगा तब ये SA9 का ऊपर में ऐसा हमारा एक चीज़ देखने मिलेगा, इसको हम लोग बोलते हैं Bell Ring. ठीक है, इस तरफ हो गया SA9 and इस तरफ जो रहता है वो है हमारा A9। ठीक है, एंड बीच में क्या रहता है? मोड स्विच रहता है। ठीक है, तो ये नॉर ब्रेक सिस्टम में हमारा SA9 का ऊपर रहेगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं Bell Ring. तो इसका नाम तो जान गया Bell Ring, बट इसका काम क्या है? इसका काम जानने से पहले देखिए हमारा लोको में दो तरह का क्या होता है, ब्रेक लगता है। एक हमारा सिर्फ लोको में ब्रेक लगता है एंड दूसरा हमारा लोको के साथ पीछे वाला जो वागन रहेगा पूरा ट्रेन में ही ब्रेक लगेगा। ठीक है, तो वागन भी बोल सकते हैं, कोच, दोनों में ब्रेक लगेगा। मतलब हो गया क्या, पूरा ट्रेन में ब्रेक लगेगा। तो ये लोको ब्रेक लगाने के लिए हमारा SA9 से हम लोग अप्लाई करेंगे तो लोको ब्रेक लगेगा। एंड अगर हमारा A9 से ड्रॉप करे ब्रेक लगाएंगे तो हमारा लोको का साथ वागन कोच में भी ब्रेक लगेगा, मतलब हमारा पूरा ट्रेन में भी ब्रेक लगेगा।
बट हमारा ये ए नाइन से ब्रेक लगाने के टाइम हम लोग चाहते हैं हमारा लोको में ब्रेक नहीं लगे, सिर्फ हमारा वैगन और कोच में पीछे जो है उसका ब्रेक लगे, क्योंकि लोको में सिर्फ ब्रेक लगाने का ऑप्शन मिला, बट सिर्फ वैगन कोच में ब्रेक लगाने का कोई तो नहीं है। ये क्या है, कॉन्जंक्शन ब्रेकिंग है, दोनों साथ में ही लगेगा ए नाइन से ड्रॉप करेगा तो। तो अगर हमारा लोको में ब्रेक नहीं लगाना चाहता है एंड वैगन कोच में ओनली ब्रेक लगाना चाहता है, तो उस टाइम एक हमारा पैडल स्विच का ऑप्शन दिया गया है जो है पी वी ई एफ। तो पैडल स्विच जो हमारा लोको का पायलट रहता है उसका पैर के पास रहता है पी वी ई एफ, तो वो दबा के हम लोग ए नाइन को ड्रॉप करेंगे तो हमारा लोको का तो ब्रेक नहीं लगेगा, बट हमारा पीछे का वैगन और कोच का ब्रेक लगेगा। तो इससे हम लोग ट्रेन ब्रेक तो लगाएंगे बट हमारा लोको में ब्रेक नहीं लगेगा। प्रोपोर्शनल ब्रेक अप्लाई करने से भी हमारा लोको का ब्रेक नहीं लगेगा जब हम लोग ये पी वी एफ को दबाएंगे। बट हमारा आप लोग देखे होंगे क्या होता है ना, हमारा SA9 release में रहता है नॉर्मली, और अगर हम लोग ए नाइन को ड्रॉप किया और पी वी एफ को, पी वी एफ को नहीं दबाया तो क्या होगा, हमारा ये प्रोपोर्शनल ब्रेकिंग के कारण लोको में भी ब्रेक लगेगा। तब क्या करता है ना, ये पी वी एफ नहीं दबाया इसीलिए क्या करता है, ये Bell Ring को ऊपर के तरफ एक ठेलता है, ठीक है, ऊपर के तरफ उठाता है। जब ये Bell Ring को ऊपर के तरफ उठाएंगे तब क्या होगा, हमारा ये जो लोको ब्रेक है, लोको ब्रेक जो रहता है वो लग गया था, वो लोको ब्रेक हमारा क्विक रिलीज होगा, ठीक है, होगा ना, क्विक रिलीज होगा। तो ये Bell Ring का काम है कॉन्जंक्शन ब्रेकिंग में लोको का ब्रेक को क्विक रिलीज करने के लिए ये इसको हम लोग ऊपर के तरफ प्रेस करेंगे। ये कोई पुश बटन नहीं है, एक Bell Ring है। तो इसको कॉलर को ऊपर की तरफ करने से क्या होगा, हमारा लोको का जो ब्रेक था वो क्विकली रिलीज होगा।
और अगर पीबीएफ को दबा के हम लोग एस ए नाइन को ड्रॉप करेंगे तो लोको का ब्रेक नहीं लगेगा, बट ए नाइन को ड्रॉप करने के बाद अगर हम लोग लोको का ब्रेक को रिलीज़ करना चाहता है, सिर्फ वैगन और कोच में ब्रेक लग के रखेगा बट लोको का ब्रेक नहीं लगेगा, तब उस टाइम हम लोग Bell Ring को क्या करेंगे, कॉलर को ऊपर की तरफ करेंगे, तब क्या होगा, लोको का ब्रेक हमारा क्विकली रिलीज हो जाएगा। तो यही है हमारा Bell Ring का काम, जो हमारा डीजल लोकोमोटिव में रहता है। इस पिक्चर में देखिए ये W D G four locomotive है, तो इसमें भी हमारा क्या है, SA9 का ऊपर ये Bell Ring लगा हुआ है। एंड इस वाला पिक्चर में देखिए ये three phase nor brake system है, इसका भी SA9 का ऊपर ये Bell Ring लगा हुआ है। तो इससे हम लोग सिंक्रोनाइज और प्रोपोर्शनेट ब्रेकिंग में लोको ब्रेक में क्या करते हैं, लोको ब्रेक को क्विक रिलीज कर सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग Bell Ring के बारे में डिस्कस किया, Bell Ring क्या होता है, इसका काम क्या होता है। तो ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में।